नमस्कार दोस्तों, VH news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अजहर अंसारी। खबर Teera kamat को लेकर, जिसके बारे में हमने पहले भी बताया था कि किस तरीके से वो SMA type 1 बीमारी से जूझ रही है। पैसों की तंगी के चलते इलाज काफ़ी मुश्किल हो गया था, क्योंकि इलाज के लिए जिस इंजेक्शन की ज़रूरत थी वो अमेरिका से आना था और अमेरिका से आने वाले इस इंजेक्शन की कीमत थी 16 करोड़ रुपए, जो किसी भी मिडिल क्लास या गरीब परिवार के लिए असंभव सी रकम है। असंभव सी रकम क्या, असंभव ही है, लेकिन आखिरकार 16 करोड़ रुपए जुटाए गए और जुटाने के बाद में Teera kamat के इलाज को लेकर आगे की कार्रवाई पूरी की जाती है। इसके बाद में Teera kamat के परिवार के सामने एक और बड़ी चुनौती आकर खड़ी हो गई और वो चुनौती थी इस इंजेक्शन के भारत पहुंचने के बाद इस पर लगने वाले टैक्स की, जिसकी कीमत पहुंची करीब करीब 6.5 करोड़ रुपए। जिसके बाद Teera kamat के परिवार की लड़ाई, या कहे इस नन्ही सी बच्ची Teera kamat की अगली लड़ाई थी सरकार से इस टैक्स को माफ़ कराने की, जिसमें एक बड़ी कामयाबी मिल गई है। मोदी सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए इस टैक्स को माफ़ करने का फैसला लिया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर Teera kamat को चाहने वाले लोग पीएम मोदी की जमकर तारीफ कर रहे हैं। लेकिन ये टैक्स की रकम इतनी आसानी से माफ़ हुई हो ऐसा भी नहीं है। Teera kamat के परिवार को इसके लिए भी एक अच्छी खासी लड़ाई लड़नी पड़ी। बाकायदा सोशल मीडिया के जरिए प्रधानमंत्री मोदी से यह अपील करनी पड़ी कि वो इस टैक्स को माफ़ कर दे, लेकिन कानूनी पेचीदगियों के चलते इस टैक्स को माफ़ किया जाना भी आसान नहीं था। दरअसल Teera kamat का इलाज करा रहे उनके पिता मिहिर और मां प्रियंका ने अक्टूबर 2020 और जनवरी 2021 में प्रधानमंत्री मोदी को Teera kamat की मेडिकल कंडीशन के बारे में जानकारी दी। खैर, जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही प्यारी सी इस बच्ची Teera kamat के पिता की मेहनत रंग लाई। Teera kamat के पिता की जंग को आगे बढ़ाने का काम किया महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने। देवेंद्र फडणवीस ने भी बाकायदा खुद प्रधानमंत्री को खत लिखा और खत लिखकर इस इंपोर्ट ड्यूटी और जीएसटी को खत्म कराने की अपील की और आखिरकार लगातार की जा रही इस अपील को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मान लिया। एक सिंगल केस जिसकी सोशल मीडिया पर काफ़ी चर्चा थी, एक नन्ही बच्ची Teera kamat की इस लड़ाई में प्रधानमंत्री मोदी ने भी बेहद शानदार फैसला लेते हुए 6.5 करोड़ के टैक्स को माफ़ करने का फैसला कर दिया। ये जानकारी जब देवेंद्र फडणवीस ने सोशल मीडिया पर आकर दी तो सोशल मीडिया पर फैंस काफ़ी खुश हुए, लोगों ने इसका ज़ोरदार स्वागत किया। अब इंतज़ार है जल्द से जल्द ये इंजेक्शन भारत पहुंचे और Teera kamat को लगाया जाए, जिसके बाद Teera kamat को चाहने वाले जो दुआएं कर रहे हैं वो रंग ला सके। बहरहाल इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, प्रधानमंत्री के इस फैसले पर क्या कहना है और इस तरह के फैसले को एक सिंगल केस के बजाय एक ऐसे नियम के तौर पर लागू किया जाना चाहिए जिससे जानलेवा बीमारी से जूझ रहे मध्यम वर्ग के लोगों और गरीब परिवार के लोगों के भविष्य में भी राहत मिल सके। Teera kamat की इस मुहिम पर आपकी जो भी राय हो, दुआएं हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।